जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल sninfoguru में। दोस्त, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को Bluetooth speaker का power button सही करना सिखाऊंगा। कभी ऐसा हो जाता है कि power button को कितना भी प्रेस करते रहिए ये ऑन नहीं होता है, तो ये समस्या मैं आज इसमें सही करने वाला हूँ। साथ में मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि अगर आपके Bluetooth speaker की बैटरी नहीं चलती है, बिल्कुल ही नहीं चलती है, तो आप उसको कैसे सही कर सकते हैं। बिल्कुल ही डैमेज हो गई है अगर आप लोगों की बैटरी, थोड़ा भी नहीं चलती है, 10 से 15 मिनट में ही बैटरी इसकी वीक हो जाती है या फिर ये बंद हो जाता है बिल्कुल ही, तो आप किस तरह से सही करके उसको 2 4 5 घंटे तक भी चला सकते हैं। या फिर मैं ऐसे कहूँ आप लोगों से कि आपके Bluetooth speaker की बैटरी बिल्कुल ही डैमेज हो गई है, बिल्कुल भी नहीं चल रही है, ऑन भी नहीं होती है, तो आप उसको किस तरह से 2-4 घंटे तक चलाना चाहें तो कैसे चला सकते हैं, एकदम कंप्लीट सोल्यूशन बताने वाला हूँ मैं आप लोगों को। और हम अपनी वीडियो में जो भी दिखाते हैं वो बिल्कुल 100% ओरिजिनल और जेन्युइन दिखाते हैं, तो इसलिए हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। सही से देखेंगे तो सब कुछ समझ में आप लोगों को आएगा, और अगर आप सही से नहीं देखेंगे तो फिर आप लोग बोलेंगे कि फ़ेक है। हमने दोस्त 2 महीने में अपने चैनल को ग्रो किया है, 0 से 5000 तक लेकर के गए हैं। तो दोस्त हमने यहाँ पे जो भी कंटेंट बनाया ओरिजिनल बनाया है, जेन्युइन बनाया है, इसके बदौलत। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, सब कुछ देखिएगा ध्यान से, किस तरह से मैं इसको कर रहा हूँ उस तरह से आप लोग करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा और ख़ुद से आप अपना Bluetooth speaker को सही कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरह से इसको सही करना है। तो दोस्त सबसे पहले ये जो ढक्कन है, इस ढक्कन को क्या करना है कि निकालना है हमें। ये बाहर निकाल लिया हम लोग। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दोस्त 4 बटन दिखाई देगा, यहाँ पे 4 आप लोगों को स्क्रू दिखेगा, 1 2 3 4। अब हमें क्या करना है, चारों स्क्रू को हमें बारी बारी से करके इसको खोल लेना है। जो भी वायर लगे हैं सभी वायर को ध्यान से निकाल लेंगे। जो भी वायर जहाँ पे लगा था उस वायर को ध्यान से निकाल लेंगे, और निकालने के बाद में हमें जो भी काम करना है अभी फ़िलहाल हमें इसमें करना है। इसमें क्या करना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, ध्यान से आप लोग देखेंगे इसको। अब आप लोग यहाँ पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे आप लोगों को 2 स्क्रू मिलेगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, 2 स्क्रू मिलेगा। दोनों स्क्रू का हमें क्या कर लेना है, खोल लेना है दोनों स्क्रू को। अब हमें जो भी करना है यहाँ पे करना है, जो भी काम करना है हमें यहीं पे करना है। तो हम आपको पता है कि ये वाला जो बटन है ये होता है power button. ये जो यहाँ पे लिखा है आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आप लोग को पता चल रहा होगा ये power button होता है। तो आप लोगों के पास में मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर से बहुत आसानी से आप लोग चेक कर सकते हैं, मैं बताऊंगा। वैसे अगर मल्टीमीटर नहीं है तो डायरेक्ट आप लोग जंपर मारेंगे, कैसे मारेंगे वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों ऐसा आप लोगों के पास में वायर होना चाहिए, इसको जंपर वायर बोलते हैं। ये वाला जंपर वायर आप लोगों के पास में होना चाहिए। ऐसा वायर लेंगे आप, लेकर के इसको जंपर मारेंगे। कहाँ से कहाँ मारना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, कहाँ से कहाँ ज्वाइंट करना है।
तो देखिए मैंने कहाँ से कहाँ पे जॉइंट किया, इसको पहले आप लोग ध्यान से देखें कहाँ से कहाँ मैंने जॉइंट किया है। ये देख रहे हैं, ये आप चाहें तो इस पर जॉइंट कर सकते हैं। ये जो दिया गया है, ये दिया गया है मेमोरी कार्ड लगाने वाला। आप चाहें तो इसके एक पॉइंट पे जॉइंट कर दीजिए, या फिर डाटा केबल लगाने के लिए चार जैक दिया गया रहता है, चारों में से किसी एक जैक पर आप इसको जॉइंट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने जॉइंट कर दिया यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगाने वाले के, यहाँ पे जहाँ पे जैक दिया गया है यहाँ पे। और दूसरा जो वायर है यहाँ पे जॉइंट करके, और ये जो power button है हमारा, power button के ये देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड राइट साइड, तो जिस साइड मैंने जॉइंट किया है इसी साइड आप लोगों को जॉइंट करना है, राइट साइड में, ठीक है, इधर ही जॉइंट करना है, यहीं पे आप लोगों को जॉइंट कर लेना है। तो इतना काम हम लोग कर लिए। करने के बाद में इसको अभी ऐसे करके रखते हैं और मैं आप लोगों को ऑन करके दिखाता हूँ। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ऑन करके। तो जो वायर जहाँ पे लगा था हमारा, उस वायर को वहाँ पे पहले तो हम लगा लेंगे सभी वायर को, क्योंकि हमने देख के ध्यान से निकाला था, तो वहीं पे हम लोग सभी वायर को लगा लेंगे जहाँ जहाँ से हमने वायर निकाला है वहाँ वहाँ पे। इधर उधर नहीं लगाना दोस्त, जहाँ पे वायर है वहीं पे लगाना उन वायर को। अभी हमने लगा लिया। अब लगाने के बाद में अब मैं इसको चालू करता हूँ, ओपन करके दिखाता हूँ चालू करके। तो ये देखिए, तो दोस्त ये चालू हो गया।
Bluetooth mode.
तो इस तरह से आप लोगों का अगर power button काम नहीं कर रहा तो आप इसको सही कर सकते हैं। साथ में मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों का charging जैक ख़राब हो गया या फिर जैक टूट करके निकल गया है, जैक काम नहीं कर रहा है, तो कैसे सही कर सकते हैं। मैंने वीडियो बना करके चैनल पर डाल रखा है, वो वीडियो जा करके देखिए। अगर आपका ये जैक टूट के बाहर निकल गया है तो उसको कैसे सही कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि अगर आप लोगों का बैटरी नहीं वर्क कर रहा है तो उसको कैसे सही कर सकते हैं, ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया। अगर बैटरी वर्क नहीं कर रहा तो बहुत सिंपल काम है, छोटा सा बिल्कुल काम है, एकदम बहुत आसानी से कर पाएंगे आप लोग। आप लोग के पास में ऐसा डाटा केबल होना चाहिए और इस डाटा केबल के इंतजाम करके आप लोग हमारे चैनल पर जाइए और वीडियो पढ़ाए। अभी कल का वीडियो अपलोड किया है मैंने, उस वीडियो को आप लोग जा कर के देखिए। उस वीडियो को देखेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा किस तरह से आपकी जो ख़राब बैटरी है, बिल्कुल डैमेज बैटरी है bluetooth speaker का, उसको लेकर के आप लोग किस तरह से अपने ब्लूटूथ को बहुत देर तक यूज़ में ला सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा डाटा केबल आप लोगों के पास में होना चाहिए। और आज का जो टॉपिक था हमारा, इसको ऑन करने का, इसको power button को सही करने का, वो मैंने आप लोगों को कंप्लीट बता दिया है। दोस्त वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं हर दिन कुछ नया कंटेंट लेकर के आता रहता हूँ, कुछ नई नई चीज़ें सिखाने के लिए आप लोग लेकर के आता रहता हूँ। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।